यूपी में मथुरा जिले के थाना सदर बाजार इलाके में दो दिन पूर्व हुई बैंक लूट का पुलिस ने खुलासा कर दिया। पुलिस ने घटना में शामिल एक महिला सहित पाँच आरोपियों को पकड़ा है, जबकि एक बदमाश को मुठभेड़ के बाद अरेस्ट करने का दावा पुलिस फिलहाल कर रही है। पुलिस ने पकड़ में आए शातिर बदमाशों से के पास से लूटी गई रकम में से करीब साढ़े उन्नीस लाख रुपए की नकदी बरामद कर ली है। बदमाशों के पास से घटना में प्रयोग किए गए अवैध तमंचे और कारतूस भी पुलिस ने बरामद किए। आपको बता दें कि दो दिन पहले हथियारों के बल पर बदमाशों ने थाना सदर बाजार इलाके में स्थित ग्रामीण बैंक ऑफ आर्यवर्त में लूटपाट की। इस दौरान बदमाश 21 लाख सत्रह हजार की नकदी लूटकर फरार हो गए। बैंक लूट की इस वारदात का खुलासा करते हुए एसएसपी डॉक्टर गौरव ग्रोवर ने बताया कि घटना के खुलासे को पुलिस की छह टीमें लगी। उन्होंने बताया कि मामले में एक महिला सहित चार युवकों को अरेस्ट किया गया। उन्होंने ये भी बताया कि महिला इन युवकों के साथ की कथित बुहा बताई जा रही है। एसएसपी ने बताया कि करीब दो सप्ताह पूर्व इन लोगों ने इस वारदात की आ, अंजाम देने की इसकी साजिश रची और महिला ने ही इस पूरे इलाके की रैकी भी की थी।
खड़े करो साइड में।